पिंक पास्ता बनाने के लिए एक बाउल हमने पास्ता लिया है और ये ग्रेवी बनाने के लिए चार टमाटर, आठ दस कलियाँ लहसुन की और चार हरी मिर्च ली। इसका हमें पेस्ट तैयार करना है। अब सबसे पहले पास्ता को हमें बॉयल करना है। बॉयल करने के लिए हमने कढ़ाई में पानी रख दिया है। पानी अच्छे से बॉयल हो रहा है। इसमें half table spoon vegetable oil डाल दिया हमने। थोड़ा सा इसी में हम नमक डाल दे रहे हैं। अब इसी में हम पास्ता डाल देते हैं बॉयल होने के लिए। अभी पास्ता हमें जो है एटी परसेंट तक कुक करना है। ये देखिए अच्छे से कुक हो गया है। कढ़ाई में दो टेबल स्पून हम ऑयल डाल दे रहे हैं और जो हमने ये पेस्ट तैयार किया था टमाटर, मिर्ची और लहसुन का, उसे भी डाल देते हैं। टमाटर अच्छे से हमारा पक जाना चाहिए। इसको पकने में कम से कम दो से ढाई मिनट तक लग जाएगा। और इधर हम जो है ग्रेवी के लिए दूध और मेयोनीज़ को मिक्स करेंगे। ये एक गिलास हमने दूध लिया है। इसी में चार टेबल स्पून मेयोनीज़ डाल देंगे। मेयोनीज़ डाल करके अच्छे से हमें जो है मिक्स करना है। और दूध भी जो हमने लिया है वो दूध गर्म है। गर्म दूध में मेयोनीज़ जो है अच्छे से मिक्स हो जाता है। इसी से क्रीमी पास्ता बनता है। ये टमाटर का पेस्ट हमारा अच्छे से भुन गया है। इसी में हम ये पास्ता डाल दे रहे हैं और अच्छे से इसको जो है मिक्स कर देते हैं। हल्के हाथों से इसे हमें जो मिक्स करना है जिससे पास्ता जो है टूटे ना। अब ये जो हमने एक ग्रेवी बना के रखी है दूध और मेयोनीज़ की, उसको इसी में डाल देते हैं।
इसी में ओरिगेनो और चिली फ्लेक्स भी हाफ़ हाफ़ टेबल स्पून हमने डाल दिया है और थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार नमक डाल दिया है। अब इसको हम सर्व करते हैं। ये हमारा क्रीमी पिंक पास्ता रेडी है सर्व होने के लिए। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।